ये वीडियो completely educational purpose के लिए है और कुछ भी खरीदे या बेचें तो जो आपके लिए अच्छा है वो कीजे और ये वीडियो किसी भी तरह का recommendation नहीं है नमस्कार दोस्तो इस वीडियो में आपको क्या-क्या देखने को मिलने वाला है सबसे पहले नमबर पर हम देखेंगे कुछ large cap fund अपने पैसे बचाने के तरीके tracking error सबसे फर्स नमबर पर ये सब चीजे देखेंगे ठीक है में थोड़ा सा detail में discuss करेंगे अब इसमें बहुत कुछ आने वाला है तो हो सकता है वीडियो बहुत जाता लंबा बन जाए तो इसको दो parts में divide कर दिया जाएगा अगर बहुत वीडियो लंबा चला गया तो ठीक है पर्फोलियो हम से कैसे manage कर वा सकते हैं सब चीजों के बारे में आगे बात कर लेंगे ठीक है तो अब आगे हैं हम screen पे और यहां पे आप देखेंगे तो यहां पे आपको मैंने mark किया हुए HDFC Index Sensex Fund को जो उनका favorite है जो वो हर बार बोलते है ठीक है टाटा का एक Sensex Fund है ठीक है उन्होंने सभी चारों Fund Sensex के add कर रखे थे तो मैंने वहां से दो ले लिये जिनका tracking error last year सबसे कम रहा इन दोनों का ठीक है 500 क्रोड से तो ज्यादा ही है तो minimum अगर क्राइटेरिया हम देखें index fund में तो 500 क्रोड होता है कि हाँ इतना तो AUM होना चाहिए उसका और उसके बाद अगर मैं बात करूं UTI Nifty 50 की तो इसका AUM काफी बड़ा है और काफी अच्छा खासा fund है ठीक है तो यहां पे इन सब के tracking error बहुत कम है return सबसे ज्यादा किस ने दिये last quarter में अगर मैं बात करूं DSP Nifty 50 ने ठीक है उसके बाद 6 month की अगर मैं बात करूं DSP ने ठीक है और 1 year की बात करूं DSP 3 years की DSP 5 years की DSP और एक चीज़ और बता दूं यह चीज़ ना मैं कह रहा हूं हमारे channel पे बहुत कम डलती है बह यह index ऐसा है कि हमेशा active funds को भी बीट करता हूँ आता है इसके बार में वीडियो बनाऊंगा अगले साल शायद एक या दो वीडियो पूरे साल में 300 वीडियो डलेंगी सिर्फ इसके बार में दो वीडियो डलेंगी क्योंकि हर महीने वीडियो डालना सेम चीज़ पे ठीक नह चाहते हैं तो सबसे अच्छा option है HDFC Index Nifty 50 में पैसा डालना चाहते हैं तो UTI सबसे अच्छा option है थर्ड option DSP में क्या है यह पैसा equally डालते हैं यानि कि जैसे कि माल लीजे अब होता क्या है यहाँ पे आप देखेंगे मैं थोड़ा सा नीचे आपको करके दिखाता हूँ पे आप देखेंगे 40-40% पैसा है Nifty 50 में 33 और यह डाल रहा है सिर्फ 15% क्योंकि सभी stocks में पैसा बराबर डल रहा है पहले से लेकर 50 पे तक लेकिन बाकी Index Fund में ऐसा नहीं होता तो यह problem आती है यहाँ alpha की बात करें तो आप यह देखिए इनका alpha यानि कि यह tracking error इसको as a tracking error भी आप देख सकते हैं कि दो से कम है इन सबका और इसका तो एक के आसपास है लेकिन इसका positive में है यानि कि बहुत ऊपर चला जाएगा इसका tracking error देखेंगे तो बहुत ज़्यादा रहेगा लेकिन हमेशा positive में रहेगा क्योंकि alpha positive में है कई बर क्या होता है कि आप benchmark से बहुत कम returns आते हैं तो वो चीज है ये वहाँ पर ये वाली चीज नहीं होने वाली अच्छा खासा return आपको देखने को मिलने वाला है और सब में पैसा equal डल रहा है तो beta ये यहां बढ़ जाएगा risk काफी ज़्यादा हो जाएगा शार पे index का 1 से ज़्यादा सोटीनो 2 से ज़्यादा य ये बहुत तगड़ी तगड़ी चीजे है जो आपको ध्यान में रखनी है और ये fund के बारे में हमेशा बात नहीं होती ये large cap का exposure देता है आपको बहुत अच्छे से index का exposure देता है और बहुत बढ़िया काम करता है ठीक है अब आज आते है exit load पे sorry turnover ratio कोई इतना ज़्यादा न लोग बोलते हैं कि मतलब मुझे पता है किस तरह के लोग आपको यहां पर focus करवाते हैं वह इस तरह के लोग जिनका stock में license होगा ठीक है अच्छे से काम कर रहे हैं वह लेकिन वह आपको इस चीज़ को ना as a negative point sell करते हैं कि expense ratio ज्यादा है बहुत higher रहती है यह होता है वह होत कोई नहीं बना के देने वाला और मुझे कहीं पर मानलीजे मैं 10 रुपे दे रहा हूं और मुझे कोई 18 रुपे बना के दे रहा है और कहीं पर मैं 12 रुपे दे रहा हूं वह मुझे 24 रुपे बना के दे रहा है तो मैं शयद 12 रुपे वले बंदे के साथ जाना पसंद करू पहुत बहुत गजब की चीज है क्योंकि जब मार्केट अगर थोड़ा सा इस कंडिशन में है कि आप अभी स्टॉक्स नहीं लेना चाहते या बाद में किसी चीज के लिए पैसा इकठा कर रहे हो शौट टम की तो आपने डाल दिया शौट टम मतलब 2-3 यह ठीक है अपने इस इन के अंदर भी थोड़ा थोड़ा ही है लेकिन थोड़ा थोड़ा भी डैट करता है कोई ऐसी बात नहीं है अगर आप पैसा निकालने वाले हैं अब आ जाते हैं Medcap Fund पे, Medcap Fund की बागर मैं बात करूँ यहाँ पे तो हमने Kotech Emerging Equity का पहुत डिटेल में रिव्यू किरा था, वो जाके जरूर चेक आउट कीजेगा, केंडरा लुबे को Emerging Equity, Mirai Asset Large Cap ये तीनों Fund भी परांजल कामरा की वीडियो से ही उठाए गए हैं, और वहाँ से ही उन्होंने बोला था, कि इन Fund को मतलब अच्छे बुरे जो भी हैं हम इसको बस और ज्यादा डिटेल में रिव्यू करने वाले हैं Kotech का Long Term में काफी अच्छा है Short Term में भी काफी अच्छा है Six Month में भी बहुत अच्छा है Mirai Asset Large and Mid Cap का भी अच्छा है अब यहाँ पे यह Large and Mid Cap Fund है Mid Cap तो actual में उन्होंने एक ही बताया धंका जो मुझे लगा कि mention करना चाहिए और इसकी डिटेल में आप वडियो जाके देखिए मेरे हिसाब से आप इसको अपने पोर्टफोली में थोड़ी बहुत जगा जरूर दे देंगे मेरे हिसाब से अगर हम उपर Large Cap किसी भी Large Cap को नहीं ले रहे तो हम यहाँ पे इन Large Cap को ले सकते है Codec Emerging को या Mirai Asset को क्यों? वो मैं दिखाता हूँ आपको पहले उसके पहले बात कर लेते हैं थोड़ी सी Codec की बीटा अच्छा है, आलफा भी अच्छा है शार पे ठीक ठाक है, स्टेंडर डेवेशन भी ठीक ठाक है बाकि अगर Mid Cap से Compare भी करूँगा तो भी, यहाँ पे इनसे हम Compare नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह Large and Mid Cap की Categories में आते हैं ठीक है, Turnover Ratio देखोगे 2%, Turnover Ratio होता क्या है कि कितनी जल्दी अपना Portfolio Change करने है पूरे साल के दौरान, तो वो बहुत कम है बहुत अच्छी बात है, इतना कम है तो ठीक है थोड़ा सा ओर नीचे जाएंगे, Expense Ratio वैसे तो मैटर नहीं करता, लेकिन यहाँ पर पैसा बच ही रहा है तो ठीक है, अपने आप पैसा बच रहा है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है एक और चीज, यह Students के लिए Fund अच्छा है, SIP 100 रुपे लंसम 100 रुपे, इससे बड़िया चीज ही 10-15 मिंट तो और डालने पड़ जाएंगे मुझे अल्रेडी वीडियो बड़ा हो गया है ट्रिम करने के बाद भी यह 10 मिनट का तो होई जाएगा ठीक है, तो मेरे हिसाब से अभी हमें चलना चाहिए अब एक चीज और मैं important बता दूँ देखो, कोई भी expert होता है कोई भी expert, अगर हम उसको देख रहे हैं तो वहाँ पे कुछ ना कुछ हमें अच्छा बुरा सब देखने को मिलता है उनकी मुझे सभी वीडियो बहुत पसंद आई सब वीडियो में अच्छे-च्छे funds थे मुझे लगा कि हाँ यहाँ इन्होंने मेहनत करी हुई है लेकिन एक जगा मुझे जो अच्छा नहीं लगा वो small cap category थी कि उन्होंने fund का कोई नाम ही नहीं बताया और जो fund का नाम बताया वो underperform कर रहा है ठीक है और काफी लंबे समय से कर रहा है उसके management में problem है इन चीजों के बार में बात ही नहीं हुई जो होनी बहुत जादा जरूरी है तो अगर आप रांजल कामराजी को देखते हैं तो अगली वीडियो आप जरूर देखना क्योंकि जहां अभी तक इस वीडियो में हमने उनकी तारीफ करी हमने उनके वले बतायवे funds को review करा सब कुछ करा लेकिन अब जहां पे वो एक गलती हो गई उनसे वो गलती हम थोड़ा सा rectify करने की कोशिश करेंगे और वो तो साल के end में ही पता लगेगा कि हमने घलती को ठीक किया या बढ़ा दिया ठीक है तो वो चीज आप जरूर देखिएगा next वीडियो में और इस तरह ये interesting वीडियो के लिए हमें follow कीजिए channel को subscribe कीजिए और हाँ last में ये बता दूँ अगर आप यहां तक पहुच गए हैं और आप चाहते हैं आपका portfolio हम manage करें तो आपको screen पे number दिख रहा होगा ठीक है अगली वीडियो में number पहले दे दूँआ ताकि फिर लोगों को ये ना रहे कि सरफ number ही नहीं बताया था अपने वीडियो में ठीक है तो hopefully अच्छी लगियो की वीडियो चलते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में